यह है ब्लिट्सवुल्फ ब्रांड का एक और projector, model number B W V P thirteen. अब ये जो प्रोजेक्टर है ये full H D resolution support करता है और फोर्टी थाउजेंड आवर्स का लैम्प लाइफ है। इसमें एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है, मतलब कि बहुत सारे connectivity ऑप्शंस आपको मिलते हैं। उनमें से आपको जो connectivity ऑप्शंस है उन्हें सेलेक्ट करना है। फॉर एग्जांपल इसमें दो H D M I port है, तो एक पोर्ट में आप अमेज़ॉन का जो फायर टीवी स्टिक है उसे कनेक्ट कर सकते हैं और उसके ज़रिए जो अमेज़ॉन फायर टीवी स्टिक है उसे वॉल पर प्रोजेक्ट कर सकते हैं। और इस प्रोजेक्टर का उपयोग करके आपका जो मोबाइल फ़ोन है उसका जो स्क्रीन का कंटेंट है आप कास्ट कर सकते हैं वायरलेसली और वायर्ड भी सपोर्टेड है। तो चलिए ये जो प्रोजेक्टर है इसे चेक करते हैं। इसका जो प्राइसिंग है ये तकरीबन बारह हज़ार से तेरह हज़ार के आसपास है। अधिक जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ, इसलिए देखते रहिए। तो ये है ब्लिट्सवुल्फ का B W V P thirteen full H D projector. वैसे जो की स्पेसिफिकेशंस है यहाँ पर मेंशन किया हुआ है, फुल एच डी रेजोल्यूशन है, नाइन्टी वॉट मैक्सिमम पावर है और जो लैम्प लाइफ है उसके बारे में भी जानकारी यहाँ पे दिया हुआ है फोर्टी थाउजेंड आवर्स का, जो कि काफ़ी अच्छा है। तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग प्रोजेक्टर है और मुझे लगता है कि काफ़ी लोगों को खास करके ये जो प्रोजेक्टर है ये पसंद आने वाला है। तो बॉक्स के अंदर इस प्रकार से इस प्रोडक्ट को पैक किया हुआ है। इसे मैं बाहर निकाल देता हूँ। तो यहाँ पर है मेन प्रोजेक्टर। तो ये है मेन प्रोजेक्टर और ये देखिए ये ऐसा दिखता है। जो लेंस है उसके लिए यहाँ पर कवर दिया हुआ है। देखते हैं कि इसके अलावा बॉक्स में और क्या-क्या है। यूज़र मैनुअल है जिसमें आपको इस प्रोडक्ट के बारे में जानकारी मिल जाएगी। ये रिमोट भी बॉक्स के अंदर दिया हुआ है, काफ़ी कॉम्पैक्ट रिमोट है, बहुत ही कम बटन्स हैं। ये है पावर अडेप्टर, ये केबल दिया हुआ है, एवी केबल, एचडीएमआई केबल, ये भी बॉक्स के अंदर दिया हुआ है। तो ये है ब्लिट्सवुल्फ का प्रोजेक्टर। इसका जो साइज़ है काफ़ी छोटा है और यहाँ पर कुछ नॉब दिया हुआ है जिससे आप जो फोकस है उसे चेंज कर सकते हैं, एडजस्ट कर सकते हैं और जो प्रोजेक्शन साइज़ है उसे सेटअप कर सकते हैं। यहाँ पर बटन्स दिया हुआ है, इससे आप जो मेनू के ऑप्शंस है उसे एनेबल कर सकते हैं। ऑन ऑफ के लिए भी यहाँ पे बटन दिया हुआ है, ये मैं आपको आगे चल के बताऊंगा। यहाँ पे देखिए बहुत सारे पोर्ट्स दिया हुआ है। ये प्रोजेक्टर बहुत सारे connectivity ऑप्शंस के साथ में आता है। एसडी कार्ड स्लॉट दिया हुआ है इसमें, हेडफोन जैक है, ये एवी जैक है, एचडीएमआई के दो पोर्ट्स दिया हुआ है और यूएसबी का एक पोर्ट दिया हुआ है। यहाँ पर वेंट्स है कूलिंग के लिए। नीचे से ये देखिए इस प्रकार का दिखता है। अगर आप चाहें तो इसे ट्राइपॉड स्टैंड पर भी लगा सकते हैं और वॉल माउंट भी अगर आप करना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं, लेकिन आपको इस प्रकार से वॉल माउंट करना है ताकि ये जो प्रोजेक्शन है वो सही तरीके से वॉल पर आए। और पीछे की तरफ ये देखिए वीजीए पोर्ट दिया हुआ है, ये सेंसर है, आईआर सेंसर रिमोट के लिए। और जो पावर कॉर्ड है उसे आपको यहाँ पे कनेक्ट करना है पावर के लिए। और ये रबर पैडिंग यहाँ पे दिया हुआ है, नीचे भी कूलिंग वेंट्स दिया हुआ है और इसमें स्पीकर भी है बिल्ट इन। तो चलिए ये जो प्रोजेक्टर है इसे मैं कनेक्ट करता हूँ और इसके जो फीचर्स है वो हम टेस्ट करते हैं। सबसे पहले ये जो लेंस प्रोटेक्शन कैप है इसे मैं निकाल देता हूँ, ये देखिए। और अब मैं इसका सेटअप करता हूँ। तो ये देखिए जो प्रोजेक्टर है मैंने इसे यहाँ पर सेटअप कर लिया है और ये यहाँ पर प्रोजेक्शन कर रहा है। वैसे रूम में जो लाइट है ये भी ऑन है और इसके बावजूद जो डिस्प्ले है काफ़ी शार्प है, मतलब कि आसानी से विजिबल है। वैसे अगर मैं लाइट को ऑफ करूँ तो जो क्लैरिटी है ये और भी बेहतर हो जाएगी, लेकिन फ़िलहाल मैं कुछ एडजस्टमेंट्स करता हूँ। तो यहाँ पर ये जो नॉब दिया हुआ है इसका उपयोग करके ये देखिए आप जो प्रोजेक्शन का स्क्रीन है उसे एडजस्ट कर पाएंगे, लेकिन ज़्यादा ऑप्शन अवेलेबल नहीं है, थोड़ा सा ही लिमिटेड एडजस्टमेंट्स आप कर पाएंगे। और ये जो दूसरा नॉब है इसका उपयोग करके आप फोकसिंग कर पाएंगे। ये देखिए अब ये ब्लर हो गया है और अब मैं इसे थोड़ा सा फोकस कर लेता हूँ। अब ये फोकस्ड है। तो इनिशियली आपको ये दो सेटिंग्स करना है और यहाँ पर जो बटन्स दिया हुआ है इनका उपयोग करके आप नेविगेशन कर पाएंगे, मतलब कि जो रिमोट है अगर आपको उसका उपयोग नहीं करना है तो ये जो बटन्स है इनसे भी काम चल जाएगा। वैसे ये जो बटन है अप एंड डाउन, ये देखिए इससे मैं नेविगेशन कर पा रहा हूँ। जो सेटिंग्स है उसे मैं सेटअप कर सकता हूँ, लेकिन फ़िलहाल मैं ये जो रिमोट है इसका उपयोग करने वाला हूँ। वैसे ये जो प्रोजेक्टर है इसमें जो फ़ैन है इसकी आवाज़ काफ़ी आ रही है, ये देखिए आप शायद सुन पा रहे होंगे। मैं फिर से जो एडजस्टमेंट्स है वो कर लेता हूँ। ये लीजिए अब ये परफेक्ट लग रहा है। शार्पनेस भी मैं थोड़ा सा सेटअप कर लेता हूँ, ये अब काफ़ी शार्प लग रहा है। और मैं फ़िलहाल रिमोट का उपयोग कर रहा हूँ। देख सकते हैं कि यहाँ पर आपको HDMI के दो ऑप्शंस मिलते हैं ऊपर की तरफ। आप जो external devices हैं, HDMI dongle हो या फिर टीवी बॉक्स हो, उसे कनेक्ट कर सकते हैं। और ये है कास्ट स्क्रीन, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, लेकिन उसके पहले USB का भी ऑप्शन है। आपके पास अगर कोई कंटेंट है USB drive में या फिर SD card पर तो उसे आप डाल सकते हैं, ऑप्शन दिया हुआ है। AV का और VGA का भी ऑप्शन दिया हुआ है। ये है सेटिंग का ऑप्शन, जहाँ पर आप पिक्चर, साउंड, टाइम और कुछ और सेटिंग्स के ऑप्शंस हैं, इन्हें आप सेटअप कर सकते हैं। वैसे ये जो प्रोजेक्टर है इसमें Android नहीं है, मतलब कि कोई भी सिस्टम नहीं है जो कि ऑटोमेटिकली रन करने वाला है, लेकिन आपको ये जो connectivity ऑप्शंस दिया हुआ है इनमें से किसी ना किसी चीज़ का उपयोग करना पड़ेगा। लेकिन यहाँ पर जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो है कास्ट स्क्रीन, और यहाँ से ये देखिए आपको दो ऑप्शंस मिलते हैं। एक तो आप Android का जो मीरा कास्ट है उसका उपयोग कर सकते हैं, डिटेल्ड इंस्ट्रक्शंस आपको यहाँ पर ऊपर मिल रहा है और पासवर्ड भी दिया हुआ है। और दूसरा ऑप्शन है आईफोन वायर्ड प्रोजेक्शन, और ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है क्योंकि आईफोन अगर आपके पास है तो आप आईफोन का जो केबल है उसका उपयोग करके वायर्ड कनेक्शन के ज़रिए भी जो भी कंटेंट आपके आईफोन पर आ रहा है उसे आप मिरर कर पाएंगे। दूसरा ऑप्शन है Android का जो मीरा कास्ट है उसका उपयोग करके आप आसानी से आपका जो स्मार्टफोन पर कंटेंट है उसे कास्ट कर पाएंगे इस प्रोजेक्टर के ऊपर। वैसे ये अच्छा ऑप्शन है, लेकिन यहाँ पर मेंशन किया हुआ है कि कॉपीराइट प्रॉब्लम्स के कारण कुछ एप्लीकेशंस जैसे कि नेटफ्लिक्स ये शायद फंक्शन ना करे। तो अगर आपको नेटफ्लिक्स जैसा कंटेंट चाहिए तो जो अमेज़ॉन का जो फायर टीवी स्टिक है उसे आप कनेक्ट कर सकते हैं। चलिए अब मैं आपको मेरा जो फ़ोन है इसके साथ मैं आपको कनेक्ट करके बताता हूँ। जो लाइट है इसे मैं ऑफ़ करता हूँ, ये लीजिए, और जो दूसरे लाइट्स है वो भी फ़िलहाल ऑन है। तो मैंने ये लाइट को ऑफ़ कर दिया है, लेकिन जो की लाइट्स है मेरे वो ऑन है और यहाँ पर देख सकते हैं कि जो प्रोजेक्शन है काफ़ी बढ़िया है। तो मेरे पास दो ऑप्शन है कनेक्ट करने के लिए, स्मार्टफोन को कनेक्ट करने के लिए। तो ये जो ऑप्शन है फ़िलहाल तो मैं इसका उपयोग नहीं कर पा रहा हूँ क्योंकि मेरे पास जो आईफोन का केबल है वो टाइप सी टू लाइटनिंग है और ये जो प्रोजेक्टर है इस पर टाइप ए पोर्ट है। मेरे पास वो type A to lightning port available नहीं है, तो मैं ये जो ऑप्शन है ये ट्राई कर रहा हूँ अपने आईफोन पर। तो आपको ये जो प्रोसीजर है इसे फॉलो करना है और स्मार्टफोन पर जो स्क्रीन मिररिंग का ऑप्शन है उसमें आपको ये दिख जाएगा, इसे आपको टैप करना है। इसके बाद में जो आईफोन का स्क्रीन कंटेंट है वो आपको यहाँ पर दिख जाएगा। अब ये काफ़ी इंटरेस्टिंग इसलिए है क्योंकि मान लीजिए अगर आपको गेम्स पसंद है, मैं यहाँ पर कॉल ऑफ ड्यूटी गेम खेलने की कोशिश करता हूँ। ये जो गेम है मैं मेरा जो स्मार्टफोन है इस पर खेल रहा हूँ, लेकिन ये जो कंटेंट है ये यहाँ पर मिरर हो रहा है इस प्रोजेक्टर के ज़रिए। अब ये जो प्रोजेक्टर है इसका जो साइज़ है ये 50 इंचेस से लेकर 200 इंचेस तक आप कर सकते हैं। इमेजिन कीजिए घर पे 50 इंचेस का टीवी होता है तो 200 इंचेस तक ये जो प्रोजेक्शन है आप कर सकते हैं। उसके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि जो प्रोजेक्टर है वो दूर होना चाहिए, मतलब कि आपके पास उतना बड़ा स्पेस होना चाहिए। तो यहाँ पर मैं इसके बाहर आ जाता हूँ और ये देखिए क्वालिटी काफ़ी बढ़िया है। इनफैक्ट मैं अगर लाइट्स को, सब लाइट्स को ऑफ कर दूँ तो जो क्वालिटी है ये और भी बढ़िया हो जाएगी। अब जो ऑडियो है वो जो प्रोजेक्टर है उसमें से आ रहा है, ये जो फ़ोन है इसमें से नहीं आ रहा है। तो यहाँ पर मैं ये जो कॉल ऑफ ड्यूटी गेम है ये आपको खेल के बताता हूँ। वैसे जो ऑडियो का आउटपुट है ये प्रोजेक्टर के ज़रिए ही आ रहा है। तो यहाँ से आपको आइडिया मिल गया होगा कि इसमें लैग तो है, लेकिन आप जो गेम्स हैं ये खेल पाएंगे। तो स्क्रीन कास्टिंग के लिए ये एक बहुत ही बढ़िया ऑप्शन है। और चलिए मैं कुछ वीडियोस प्ले करता हूँ। यहाँ पर मैं नेटफ्लिक्स का कंटेंट देख रहा हूँ, लेकिन देख सकते हैं कि जो कंटेंट है वो डिस्प्ले पर नहीं आ रहा है, मतलब कि जो प्रोजेक्टर है उस पर नहीं आ रहा है। वो इसलिए क्योंकि कॉपीराइट इशू है, तो इस कारण ये जो फीचर है ये काम नहीं करने वाला है। तो ये है अमेज़ॉन का fire TV stick H D M I dongle, और इसे मैं जो प्रोजेक्टर है उसके साथ में कनेक्ट करता हूँ। आपको काफ़ी बढ़िया एक्सपीरियंस मिलने वाला है। अब यहाँ पर एक छोटा सा इशू है, ये जो डोंगल है अमेज़ॉन फायर टीवी स्टिक ये यहाँ पर नहीं जा रहा है क्योंकि जो डिज़ाइन है उसका इशू है। यहाँ पर ये जो चीज़ है ये इस एरिया को ब्लॉक कर रही है, तो मुझे ये जो एक्सटेंशन है इसका उपयोग करना पड़ेगा। ये देखिए अब ये आसानी से इसमें चले गया है और फिर ये जो टीवी स्टिक है इसे मैं यहाँ पर कनेक्ट कर सकता हूँ। तो ये एक डिज़ाइन प्रॉब्लम है, तो हो सकता है कि आपको इस प्रकार का जो एक्सटेंशन है इसका उपयोग करना पड़े, अब डिपेंड करता है। तो अब मैंने जो Amazon Fire TV Stick है उसे कनेक्ट कर दिया है। जो सोर्स है उसे मुझे चेंज करना है। मैं एच डी वन में जाता हूँ, एच डी एम आई वन, जहाँ पर मैंने ये देखिए जो Amazon Fire TV Stick है उसे कनेक्ट किया हुआ है। जो लाइट है इसे मैं ऑफ़ करता हूँ और इससे आपको अच्छा आइडिया मिल जाएगा कि इसकी जो क्वालिटी है ये कैसी है। ये देखिए, वैसे जो दूसरे लाइट्स है उन्हें भी मैं ऑफ़ कर देता हूँ। ये दूसरा लाइट भी मैंने ऑफ़ कर दिया है। अब मैं YouTube पर गया हूँ और यहाँ पर मैं ये जो 4K video है इसे प्ले कर रहा हूँ। अगेन जो क्लैरिटी है ये काफ़ी बढ़िया है। ये देखिए, जो साउंड है ये भी डिसेंट है, लेकिन मुझे लगता है कि जो फ़ैन की आवाज़ है और जो साउंड है दोनों, मैं वैसे वैसे जो वॉल्यूम है इसे इंक्रीज़ करने की कोशिश करता हूँ। तो जो प्रोजेक्टर का वॉल्यूम है ये 59 पर है और जो फ़ैन की आवाज़ है ये मुझे सुनाई दे रही है, तो मैं इसे थोड़ा सा इंक्रीज़ करता हूँ ताकि जो साउंड है ये अच्छी तरीके से मुझे सुनाई दे। तो मुझे लगता है कि ये जो पोजीशन है 82 ये काफ़ी बढ़िया है, अच्छा साउंड इफेक्ट आपको सुनाई दे रहा है। कलर्स भी काफ़ी बढ़िया है। ये देखिए, ये एक और मूवी मैं प्ले कर रहा हूँ। सेटिंग्स में ब्लेंडिंग का ऑप्शन है, जो कि ये देखिए ये ऑफ है, ये लो है और ये मिडिल, हाई, ये ऑफ। तो बेसिकली अगर मैं इसे लो पे रखूं या हाई पे रखूं और इस स्क्रीन से बाहर आऊं तो ये देखिए इस प्रकार का दिखता है। ये जो वॉल है इसके साथ में ब्लेंड कर रहा है। और अगर मैं फिर से यहाँ पे जाके जो ब्लेंडिंग है इसे ऑफ कर दूं तो ये देखिए ये जो क्लैरिटी है अब काफ़ी बढ़िया हो गई है। तो ये ऑप्शन भी इसमें दिया हुआ है। तो दोस्तों अगर आप ये प्रोजेक्टर खरीदना चाहते हैं, इसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। इसके अलावा जो अन्य प्रोजेक्टर्स हैं उनका लिंक भी मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। साथ में coupon code:BGd446f4 है, आपको एडिशनल डिस्काउंट मिलने वाला है और ये जो डिस्काउंट है ये लिमिटेड पीरियड के लिए है। मैं यहाँ पर आपको एक और चीज़ बताना चाहता हूँ कि जो शिपिंग है फ़िलहाल फ्री है, ये भी लिमिटेड पीरियड के लिए है। तो अगर आप कोई भी प्रोजेक्टर या फिर ये प्रोजेक्टर ख़रीदना चाहते हैं, वीडियो डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहाँ पर जो लिंक है उसे आप चेक कर सकते हैं।